नमस्कार दोस्तों पहाड़ी आयरवेदिक में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको कच्चा प्याज खाने के फायदेग बारे में बताऊंगा दोस्तों हजारों साल से खाने के साथ में कच्चा प्याज को सलाद के रूप में इस्तमाल किया जाता है आखिर क्यूं? क्या benefit है इसके अंदर जिसे लोग हमेशा सलाद के रूप में खाने के साथ या बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो रोटी और प्याज ही खाकर सब्र कर लेते हैं दोस्तों आप बहुत से ऐसे जगे देखे होंगे मजदूरों का खाना है रोटी प्याज और मर्चा लासुन और नमक और बस वह इतना ही खाकर पूरा पूरा सरीर को ताकत प्राप्त कर लेते हैं उन्हें पूरा पोसक तत्तु मिल जाता है आखिर क्यूं? कभी आप सोचे हैं इसलिए दोस्तों क्यूंकि प्याज के अंदर अन्यको प्रकार के बिटामिन पाये जाते हैं दोस्तों प्याज के अंदर बिटामिन सी का मात्रा पाया जाता जिसके वज़े आखों के रोसनी को बढ़ाता है दोस्तों आप अक्सर देखे होंगे घर के अंदर मा बहने जब प्याज को चीलते हैं या काटते हैं या आप खुद प्याज को कभी काटते होंगे तो प्याज का जहार आखों में जब लगता है तो आखों से पानी तर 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 गिरने लगता है और आखें पर प्राने लगती है आखिर क्यों दोस्तों प्याज के अंदर से जो प्याज के जह जब आखों के अंदर जाता है तो आखों के लेंस जो है वो तेजी से तेज तरीके स्काम करने लगता है आखे जो है पानी छोड़ने लगता है वह पानी छुटने से आखों के रोसनी जो है बढ़ता है मुतिया बिंद होने खत्रा टल जाता है काफी मात्रा में दोस्तों अग और आखों के अंदर लालिमा लाली जमा हुआ है तो अभी आप प्याज यहँ हमने से effective कम स्यासिटा के आगर पायँ फिल्ह फाईदा क्यूंग्यएं मिलीमिटाश्बीर का सूजनी जैने सेलती द Het리ine हमें, भीन दोस्तुमिक्य में में मांद Forsch या काफी मातरा तक घटाता है दोस्तों प्याज के अंदर एंटी-एंटी-एक्सिडेंट नामक केमकल पाया जाता है जो कि अचानक आये हुए किसी भी कितारूग नष्ट करनेक छमता रखता है दोस्तों प्याज के रस चेचक, कलरा, हईजा, बीमारी से लड़नेक छमता क्यि καths होता है उस व्यूर्च का रश काफी काफी था कफ़ी फायिदे मंध होता है। तब कभी दो सबस estéल सबस्वार कर तो होटल हमें प्याज यह ला और प्याज होने से बचाता है। और खाने को जल्दी हजम कर देता है, दोस्तों कच्चा प्याज खाने से मेमरी पाहर बढ़ता है, दिमाग के अंदर बारिक बारिक नसों के अंदर ताकात आता है, जिससे दिमाग के अंदर ब्लड को लोथिंग होने का खत्रा काफी मात्रा तक कम हो जाता है, दोस्तों कच्चा प्याज दिमाग के नसों को ताकत देता है इसलिए अगर किसी को मिर्गी के दौड़ा पढ़ने लगता है तो उसके नाकों के पास कच्चा प्याज का जहार सुगाया जाता है यहीं तक नहीं दोस्तों अगर कोई प्रती दिन कच्चा प्याज सेवन करता है तो उसे स साइदे मन्द्ध होता है कच्छा प्याज का खाना का दोस्तों कच्छा प्याज के कमी को भी दूर करता है क्योंकि इसके अंदर अगर किसी को सिखायत कप करने कभान करता है और स्वांसनली को साप कर देता है किसी तरह दिक्कत नहीं था दोस्तों अगर किसी Qudah Talk महसूस होता है तो इस तरह से लेकर इसे कर इसका रस निकाल ली और उस रस को करीबन पाव किलो रस को पाव किलो सहद मिला कर घोट कर डबे में रख लीजिए रोज सूबा साम एक एक चमच आपको खाना खाने के बाद खाना है दूद के साथ दोस्तों कच्चा प्याज के फाइदे और भी अनेकों है या सूजन को भी दूर करता है अगर किसी को घुटने में दर्द होता है तो उस सूजन के अस्थान पर कच्चा प्याज को पीश कर गर्मा कर उच जगे पर बान दीजिए तो सूजन धीरे-धीरे कम हो जाएगा दोस्तों या कच्चा प्याज एलर्जी को भी दूर करता है दोस्तों गाठ गाठदार फोड़ा होता है जिसका मुह नहीं होता है सूजन रहता है उस फोड़े फुनसी पर भी कच्चा प्याज को गर्मा कर बानने से सूजन और फोड़ा धीरे-धीरे कुद दिनों बैठ ज तो दोस्तों मैं अपना महात्पूर जानकारी प्याज के उपर यही समाप्त करता हूं यह आप प्याज देख रहे हैं यह इंडियन प्याज नहीं अफगानिस्तानी प्याज है ऐसे आप हिंदुस्तानी प्याज इस्तमाल कर सकते हैं अफगानी प्याज से जादे फायदे मंद हमारा हिंदुस्तानी प्याज होता है तो दोस्ता नमस्कार पहाड़ी आयरवेदिक